सिर्फ ये बेसिक्स पता हो, आप मोबाइल की शॉप खोल सकते हो और अपनी सैलरी से ज़्यादा पैसा तो आप आराम से कमा सकते हो। अगर आप फ्रेशर हो, आपको मोबाइल रिपेयरिंग नहीं आती, यानी कि आपको मोबाइल रिपेयरिंग का काम बिल्कुल भी नहीं आता, और आप अगर ये पांच काम सीख लेते हो तो आप महीने के चालीस से पचास हज़ार रुपये तो बड़े आराम से कमा लोगे। लेकिन अगर उससे ज़्यादा कमाना है तो आपको फिर थोड़ा और सीखना पड़ेगा। आजकल मोबाइल रिपेयरिंग में कुछ ज़्यादा काम बचा ही नहीं। आजकल एक एक्सपीरियंस में और एक फ्रेशर में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। आज के ज़माने में मोबाइल रिपेयरिंग बची ही नहीं, बचा है तो सिर्फ पार्ट रिप्लेसमेंट। इसीलिए बोल रहा हूँ ये पांच काम सीख लो, और जो कि सीखना बहुत आसान है। लेकिन कुछ लोग जो रिपेयरिंग करते हैं वो बोलेंगे भैया आईसी का काम भी तो होता है। तो भैया हाँ, आईसी का काम होता है, और आप भी मोबाइल रिपेयरिंग करते होंगे और मैं भी रिपेयरिंग करता हूँ और सात आठ साल से मोबाइल रिपेयरिंग ही कर रहा हूँ। एक बात ईमानदारी से बताना कि आईसी लेवल का जो काम होता है, हम जो काम करते हैं उसमें सक्सेस रेशियो कितना है, हम कितने सेट बनाते हैं और वो बनने के बाद जो आईसी लेवल के होते हैं वो कितने कामयाब होते हैं, कितने सेट चल पाते हैं रिपेयर होने के बाद भी। बहुत कम सक्सेस रेशियो है। और एक चीज़ और बताऊं आपको कि जब हम मोबाइल बनाते हैं, आईसी लेवल का काम करते हैं, तो कभी तो हमें दो दो तीन तीन चार चार घंटे हो जाते हैं उस फ़ोन को रिपेयर करने में, और वो तब भी ठीक नहीं हो पाता, तो उसमें हमारा टाइम बहुत ख़राब हो जाता है। अब जल्दी से जान लेते हैं इन पांच कामों के बारे में जिनमें झंझट ना के बराबर है और इनकम ज़्यादा है। तो नंबर वन पे हमारा आता है फोल्डर लगाना, यानी स्क्रीन लगाना। इसमें झंझट ना के बराबर है और बड़ी आसानी से फोल्डर लग जाता है। और फोल्डर लगाने का मार्केट में 200 से 500 रुपये चार्ज लिया जाता है। कहने का मतलब यह है कि फोल्डर की जो कॉस्ट है अलग और जो हमारी मेहनत है उसका चार्ज है 200 से 500 रुपये तक। अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरीके से लिया जाता है। कहीं-कहीं ये चार्ज ज़्यादा भी हो सकता है लोकेशन के हिसाब से। मैं आपको एवरेज बता रहा हूँ, कम से कम 200 रुपये और मैक्सिमम 500 रुपये एवरेज जो है। और अगर हम देखें कि किसी फोल्डर का रेट अगर पाँच सौ रुपये है, मतलब फोल्डर हमें पाँच सौ रुपये की स्क्रीन आ रही है और उसमें हम दो सौ रुपये लगाने का चार्ज ले रहे हैं, तो हो जाता है हमारा सात सौ रुपये। ऐसे ही अगर हम फोल्डर हमारा पाँच सौ रुपये का है और पाँच सौ रुपये हमारा लगाने का चार्ज है, तो फोल्डर पड़ेगा कस्टमर को हज़ार रुपये का। और अगर हम इसी हिसाब से हिसाब लगाया जाए कि दिन में हमारे पास हम सबसे कम रेट पे फोल्डर लगा रहे हैं, मार्केट में कोई नहीं लगा रहा, दो सौ रुपये पे मात्र, तो अगर हमने दिन के पाँच फोल्डर भी लगाए तो पाँच फोल्डर और गुणा दो सौ, तो कितने हो गए हज़ार रुपये, यानी कि एक दिन के हज़ार रुपये।
और एक महीने के कितने हो गए ये? तीस हज़ार रुपये, यानी तीस दिन होते हैं तो तीस गुणा एक तो कितने? तीस हज़ार रुपये। ऐसे ही मान लो आपने फोल्डर दो सौ नहीं पाँच सौ के हिसाब से लगाए और आपके पास दिन के दो फोल्डर भी आए तो 500 प्लस 500 यानी कि हज़ार रुपये का प्रॉफिट। तब भी आपको कितने? तीन हज़ार, तीस हज़ार रुपये का, सॉरी, तीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ महीने का। किससे? सिर्फ फोल्डर फोल्डर से। अभी तो ये एक ही काम हुआ है, चार काम अभी बाकी हैं। और देखो फोल्डर लगाना बहुत आसान है, इसको सीखना भी बहुत आसान है। आपको सिंपल सा फ़ोन लेना है, सबसे पहले उसकी सिम ट्रे निकालनी है। सिम ट्रे निकालने के बाद आपको उसका ढक्कन खोल देना है पीछे से। ढक्कन खोलने के बाद ये यहाँ पे कुछ पेच लगे होते हैं, इन पेचों को आपको खोलना है। ये स्क्रू बोलते हैं जिन्हें, पेच या स्क्रू, इनको आप खोलोगे। खोलने के बाद यहाँ से इस टाइप से पत्ता निकल जाएंगे। बैटरी का पत्ता निकाल के बैटरी को निकाल देना है। यहाँ से फोल्डर का पत्ता निकल जाएगा। हल्का सा फोल्डर को हीट करके या गर्म करके ये फोल्डर बाहर से ऐसे ऐसे से निकालने से बाहर फोल्डर निकल जाता है। और आपको क्या करना है, ये जो फोल्डर के साइड में किनारियाँ हैं, ये जो क्रोम होता है, इसमें जहाँ फोल्डर हम चिपकाते हैं, इसको अच्छे से साफ़ कर देना है। साफ़ करने के बाद फिर यहाँ पे ग्लू लगानी है। ग्लू लगाने के बाद फोल्डर को लगा देना है, यानी स्क्रीन को लगा देना है, यानी यानी डिस्प्ले को। इस टाइप से डिस्प्ले लग जाएगी, डिस्प्ले का पत्ता लग जाएगा और फिर बैटरी लगा देनी है। फिर दोबारा से इसके इस पत्ती के स्क्रू कस देने हैं और ढक्कन लगा देना है, सिम लगा देनी है, सिम ट्रे को लगा देना है और इस पर रबड़ लगा देनी है। लग गया फोल्डर। इतना आसान है फोल्डर लगाना। अब नंबर दो, आपको फ़ोन का चार्जिंग पत्ता चेंज करना सीखना है। ये जो चार्जिंग पत्ता होता है फ़ोन के अंदर, ये ये चेंज करना सीखना है। और ये फोल्डर लगाने से भी ज़्यादा आसान है। और मार्केट में दो सौ रुपये से लेके तीन सौ रुपये तक चार्ज लेते हैं चार्जिंग पत्ता चेंज करने का, मतलब अपना लगाने का चार्ज। जो चार्जिंग पत्ते का रेट है वो अलग, और अपना चार्ज लेते हैं दो सौ रुपये से लेके तीन सौ रुपये तक। और हम मान के चलें अगर हमारे पास दिन के दो सेट भी मात्र चार्जिंग पत्ते के आ जाते हैं चार्जिंग पत्ता चेंज करवाने के लिए, और हम सबसे कम रेट में चार्जिंग पत्ता चेंज करते हैं दो सौ रुपये अपनी मार्जिन रख के, तो दो सौ गुणा दो यानी कि चार सौ रुपये, चार सौ रुपये हो गए हमारे चार्जिंग पत्ते के एक दिन के। और महीने के कितने हो गए हमारे बारह हज़ार रुपये, चार तिया बारह, तो बारह हज़ार रुपये। तो हमने चार्जिंग पत्ते पत्ते से बारह हज़ार रुपये कमाए और फोल्डर से हमने कितने कमाए थे, तीस हज़ार रुपये। तो ये अभी टोटल कितने हो गए हमारे महीने के, बयालीस हज़ार रुपये। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। देखो चार्जिंग पत्ते को लगाना बहुत आसान है। चार्जिंग पत्ता लगाने के लिए क्या करना है, सबसे पहले फ़ोन को उसी टाइप से सिम ट्रे निकालनी है, ढक्कन खोल देना है। ढक्कन खोलने के बाद यहाँ पे पहले तो आपको ऊपर वाली पत्ती के स्क्रू खोलने थे, लेकिन अब की बार आपको बैटरी भी निकालने का झंझट नहीं है। आपको सिंपल सा क्या काम करना है, आपको सिंपल ये जो नीचे वाले जो सेक्शन है जहाँ पे चार्जिंग पत्ता होता है, इसके स्क्रू खोल देने हैं। इसके स्क्रू खोलने के बाद ये जो पत्ते लगे हुए हैं, कुछ कनेक्टर लगे हुए हैं, इनको हटा के और नया चार्जिंग पत्ता यहाँ पे लगा देना है। ना इसमें सोल्डिंग का काम है, ना कुछ करना है आपको। और बस इस तरीके से फिर सेम आपको फिर दोबारा से उस डिब्बी को स्क्रू कस के फिर ढक्कन लगा के सिम ट्रे लगा के आपको पैक कर देना, हो गया चार्जिंग पत्ता। अब नंबर तीन, आपको सिर्फ सोल्डिंग करनी आनी चाहिए। सोल्डिंग जिससे कि आप चार्जिंग जैक, जो फ़ोन का चार्जिंग जैक होता है, और फ़ोन में माइक वगैरह आराम से चेंज कर सको। और चार्जिंग जैक या फिर फ़ोन में माइक चेंज करना, कीपैड वाले फ़ोन की बात कर रहा हूँ मैं, उनका चार्ज कम से कम सौ से दो सौ रुपये होता है चेंज करने का। अब समझ लो कि आपके पास मात्र दो ही कस्टमर आए चार्जिंग जैक के या माइक के, और आपने सबसे कम पैसे लिए सौ ही रुपये, तो सौ और सौ दो सौ रुपये हो गए, दो कस्टमर आए तो ये महीने के हो जाते हैं छः हज़ार रुपये। और मैं आपको बताऊं कि पहले हम किससे तीस हज़ार रुपये फोल्डर से और बारह हज़ार रुपये चार्जिंग पत्ते से, यानी कि बयालीस हज़ार रुपये और छः हज़ार रुपये हमने कमा लिए इनसे सोल्डिंग करके, जैक या माइक चेंज कर दे, तो कितने हो गए हमारे अड़तालीस हज़ार रुपये। और मात्र अभी तो हमने तीन काम किए और तीन काम करके हमने महीने के अड़तालीस हज़ार रुपये इकट्ठे कर लेंगे। और इसमें आपको कुछ नहीं करना, सोल्डिंग आप 10 से 15 दिन लगातार अगर आप प्रैक्टिस कर लोगे तो आप इसमें सोल्डिंग करना आराम से सीख जाओगे। और सोल्डिंग से आप सिर्फ चार्जिंग जैक और माइक ही नहीं, बहुत सारे काम कर सकते हो। जैसे कि फ़ोन में डिस्प्ले लगाना, उसका अलग चार्ज होता है। फ़ोन में कीपैड फ़ोन में जो डिस्प्ले लगती है, फ़ोन के स्पीकर चेंज करना, वो भी सोल्डिंग होता है। और भी बहुत सारे काम होते हैं जो आप सोल्डिंग से कर सकते हो। अब नंबर चार काम जो सबसे आसान है, मुझे लगता है इससे ज़्यादा आसान काम तो हो ही नहीं सकता, वो क्या है, टेम्पर्ड ग्लास लगाना। फ़ोन पे गिलास चढ़ाना कितना आसान काम है। और गिलास चढ़ाने का जो मार्जिन है वो बीस रुपये से लेके सौ रुपये तक होता है। बहुत तरह के मॉडल आते हैं इसमें, बहुत तरह की वैरायटी आती है, सब पे अलग-अलग तरीके से अपना हम मेहनत का चार्ज लेते हैं उस गिलास को लगाने का। तो और इसके गिलास के कम से कम दिन में पाँच कस्टमर तो आसानी से आ ही जाते हैं। लेकिन अगर आप बहुत सस्ते में गिलास लगा रहे हो, मात्र बीस रुपये का प्रॉफिट रख के, तो आपकी दुकान पे दस से पंद्रह से बीस से कितने भी कस्टमर आ सकते हैं, कोई गिनती नहीं है, क्योंकि आप सबसे सस्ते में लगा रहे हो। और हम मान के चलें कि अगर आपने दिन के मात्र पाँच कस्टमर के गिलास चढ़ाए, मतलब पाँच फ़ोनों पे, और मात्र बीस रुपये का प्रॉफिट रख के, तो आपके बीस गुणा पाँच कितने हो गए, सौ रुपये। सौ रुपये एक दिन के, यानी कि महीने के तीन हज़ार रुपये। तो हम पहले ही अड़तालीस हज़ार रुपये इकट्ठे कर चुके हैं बाकी के कामों को करके, और तीन हज़ार रुपये अगर ये जोड़ दें तो हमारे हो जाते हैं इक्यावन हज़ार रुपये। और टेम्पर्ड ग्लास चढ़ाने के लिए आपको कुछ नहीं करना होता, सिंपल सा फ़ोन को साफ़ करना होता है, पुराना ग्लास चढ़ा हुआ तो उसे उतार देना होता है, साफ़ करके बस डस्ट का पार्टिकल ना रहे और दूसरा गिलास चढ़ा देना होता है। बस इतना आसान होता है गिलास चढ़ाना। अब लास्ट का काम, और ये काम बाकी के जो चार काम हैं उन सबसे सरल काम है। वो क्या है, आपको सेल करना है। सेल करने में क्या है, लीड है फ़ोन की, data cable, charger, buds, Bluetooth speaker, बहुत सारे नेक बैंड, बहुत सारे सामान होते हैं जो आप सेल कर सकते हो। और अगर आप कहोगे कि कौन-कौन से सामान दुकान पे ज़्यादा सेल होते हैं जिनमें पैसा ब्लॉक ना हो, तो आप अगर कमेंट करोगे तो मैं उस पर नेक्स्ट वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा, अगर ज़्यादा कमेंट आएंगे, अगर आप बोलोगे तो। तो क्या है कि ये जो सामान हम सेल करते हैं इनमें हम पचास रुपये से लेके तीन सौ रुपये तक का प्रॉफिट कमाते हैं। और अगर हमने दिन के पाँच सामान भी सेल करे और पाँच सामान बड़ी आसानी से सेल हो जाते हैं और मात्र पचास रुपये के प्रॉफिट रख के हमने अगर ये सामान सेल करे तो पाँच सामान के पचास रुपये के प्रॉफिट के हिसाब से हो जाते हैं साढ़े वो सॉरी ढाई सौ रुपये, ढाई सौ रुपये। और ढाई सौ रुपये के हिसाब से महीने के कितने हो जाते हैं, साढ़े सात हज़ार रुपये, पिछहत्तर सौ रुपये। और अगर हम इनको टोटल कैलकुलेट कर दें जो हमने बाकी के चार कामों से कमाए थे और ये साढ़े सात हज़ार रुपये और जोड़ दें तो ये हो जाते हैं हमारे अट्ठावन हज़ार पाँच सौ रुपये। लेकिन अगर आप प्रैक्टिकल करके देखोगे तो ये जो मार्जिन है, ये जो कमाई है आपकी साठ हज़ार रुपये पहुंच जाएगी, क्योंकि कहीं से कुछ काम बहुत ज़्यादा आएगा, कहीं से कुछ कम होगा, तो ऑन एन एवरेज साठ हज़ार रुपये आप महीने के निकाल लोगे। लेकिन एक बात ध्यान रखना, ये जो साठ हज़ार रुपये हैं ये बात कोई नहीं बताएगा, ये जो साठ हज़ार रुपये हैं ये आपकी सीधी कमाई नहीं है, इसमें से आपको रेंट भी देना होता है, बिजली का बिल भी देना होता है। तो आप अपने रेंट, अपनी बिजली का बिल उस हिसाब से सेट करोगे जिस हिसाब से आपकी लोकेशन है। हम मान के चलें बिजली बिल और रेंट का, इसमें से अगर दस हज़ार रुपये कम भी कर दें तब भी आपके पास पचास हज़ार रुपये बचते हैं। मैं कह रहा हूँ आपने बहुत महंगी दुकान भी किराए पे ले रखी है, वैसे तो इतनी कमाई जो इतनी आपने करी है ये एक छोटी दुकान की कमाई है, बड़ी दुकान लोगे तो उससे ज़्यादा कमाई होगी। फिर भी मैं ये मान के चलूँ कि आपने पचास नहीं उसमें से बीस हज़ार रुपये का भी खर्चा करा, जब भी आपने चालीस रुपये बचाए, चालीस हज़ार कम है क्या? एक सैलरी कर, सैलरी जो जॉब करते हैं बीस हज़ार रुपये की, पच्चीस हज़ार रुपये की, अठारह हज़ार रुपये की, पंद्रह हज़ार रुपये की, उससे तो ज़्यादा है। तो चालीस हज़ार रुपये आपने खुद का बिजनेस करके कमाए और आगे आप इस बिजनेस को और ग्रो करोगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको आज की इस वीडियो में मेरे रियल लाइफ एक्सपीरियंस से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आप चाहते हो कि ये जो पांच काम हैं इनको करने के लिए कितना पैसा लगेगा, किन किन टूल्स की ज़रूरत होगी, अगर आप कहोगे, कमेंट करोगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो इस टॉपिक पे बना दूंगा कि इसमें कितना पैसा लगेगा और इसमें कितने टूल्स की ज़रूरत होगी। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नई प्रॉब्लम और उसके समाधान के साथ या कुछ नया सीखने के साथ।